नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल Nursing School में। तो दोस्तों, आज की इस न्यूज़ में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ यूपीपीएससी के लिए बारे में। जितने भी हमारे यूपीपीएससी के मेडिकल एजुकेशन वाले हैं, हमारे कैंडिडेट्स हैं, उनके लिए न्यूज़पेपर में ये प्रिंट आउट हुआ है न्यूज़पेपर में, उसी का एक आर्टिकल है ये। इसमें लिखा है कि जो मेडिकल कॉलेज में 280 स्टाफ नर्स की तैनाती, मतलब कि जो कल मंगलवार 18 तारीख को काउंसलिंग हुई थी, तो यहाँ पे लिखा है कि प्रदेश के मेडिकल कॉलेज को इस सप्ताह, मतलब इस वीक, पाँच सौ चौवन स्टाफ नर्स मिल जाएँगी। इसमें से 280 को मंगलवार को कॉलेज अलॉट कर दिया गया है और बाकी के 274 को बुधवार को, यानी कि आज, कॉलेज अलॉट कर दिया जाएगा। इन सभी को सप्ताह भर में कार्यभार ग्रहण करने का निर्देश दिया गया है। तो जो हमारे मेडिकल एजुकेशन के डायरेक्टर श्रुति सिंह हैं मैडम जी, तो उन मैडम जी ने क्या है, ऑर्डर दिया है कि जब ये हमारी एजुकेशन वालों की काउंसलिंग हो जाएगी तो वो काउंसलिंग होने के बाद वन वीक के अंदर बोला है इन्होंने कि उनको ज्वाइनिंग लेटर दे देना है, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पे लिखा है कि और मेडिकल कॉलेज में करीब, तो यहाँ पे इन्होंने ये भी लिखा है कि प्रदेश के मेडिकल कॉलेज में करीब 5000 से अधिक स्टाफ नर्स के पद रिक्त हैं और इसमें से 3000 पद के लिए अभियाचन भेजा गया है। तो फिलहाल यूपीपीएससी की ओर से पाँच सौ चौवन स्टाफ नर्स का चयन किया गया है और इसमें से 484 जो महिला हैं और 70 पुरुष हैं और 280 स्टाफ नर्स जो है मंगलवार को तैनाती दी गई है। मतलब आपने जो चूज़ किया है आपको वो मेडिकल कॉलेज एक वीक के अंदर ज्वाइनिंग मिल जाएगी उसमें। और जो एजुकेशन डिपार्टमेंट की जो डायरेक्टर है श्रुति सिंह ने बोला है कि ऑनलाइन जो काउंसलिंग चल रही है उसमें अधिक नंबर वालों को उन्हीं की वरीयता वाला कॉलेज मिल जाएगा, ऐसा बोला गया है। तो देखते हैं, उम्मीद है एक हफ्ते के अंदर ज्वाइनिंग लेटर आ जाना चाहिए। तो देख लेते हैं दोस्तों कितना टाइम लगता है बाकी, और ऐसे ही अपडेट्स आपको मैं देती रहूँगी। तब तक के लिए good bye and take care, and channel को सब्सक्राइब दोस्तों ज़रूर कर देना, वीडियो को लाइक भी कर देना।